हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका PKR TECH CLASSES में। दोस्तों आज हम लोग देखेंगे Uttar Pradesh power corporation limited technical grade second का पेपर सॉल्यूशन का पार्ट थर्ड। ठीक दोस्तों, तो ये जो चौबीस एक दो हज़ार उन्नीस को सेकंड मीटिंग में हुआ एग्जाम, उसका हम लोग पेपर सॉल्यूशन देख रहे हैं। इसके हम लोगों ने दोस्तों part one and part two complete कर लिए हैं। जो नहीं देखे हैं उन्होंने तो वो हमारे channel PKR TECH CLASSES में जाके देख सकता है। और भी हम लोगों ने पेपर सॉल्यूशन दिए हैं टी जी टू के, तो वो जाके देख सकते हैं, आने वाले एग्जामों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक दोस्तों, तो बढ़ते हैं हम लोग पेपर सॉल्यूशन की ओर। ठीक दोस्तों, तो हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर एक सौ एक से हम लोग सौ क्वेश्चन तक सॉल्व कर चुके हैं पार्ट वन एंड पार्ट टू में। तो ये है लास्ट क्वेश्चन, इसमें दोस्तों लास्ट पार्ट है दोस्तों, इसमें हम लोग पचास क्वेश्चन और सॉल्व करेंगे। तो आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को अंत तक जरूर देखा करिए, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा आने वाले एग्जामों के लिए। ठीक है, तो देखते हैं क्या कह रहा है क्वेश्चन। निम्न में से कौन सा परीक्षण केवल भूदोष या अर्थ फॉल्ट के स्थान पर पता लगाने के लिए प्रयोग किया जाता है? तो ये दोस्तों जो मुर्रे लूप टेस्ट होता है, इसका यूज हम लोग अर्थ फॉल्ट के लिए यूज करते हैं। ठीक है, एंड शॉर्ट सर्किट परीक्षण एंड ओपन सर्किट एंड निरंतरता के लिए ये हम लोग दोस्तों करते हैं मैगर के, मैगर से। ठीक है, मैगर से हम लोग पता करते हैं कि उसकी कंटिन्यूटी या ओपन सर्किट फॉल्ट या शॉर्ट सर्किट फॉल्ट हम लोग मैगर से यूज करते हैं। लेकिन जो अर्थ फॉल्ट होता है उससे हम लोग दोस्तों मुर्रे लूप टेस्ट से पता करते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि सेम कम्यूटेटर खंड को, मतलब जो कम्यूटेटर सेगमेंट होता है उनको इंसुलेट करने के लिए किस प्रकार की सामग्री का प्रयोग किया जाता है? तो जो कम्यूटेटर होता है दोस्तों उसमें इस तरह के जो वी स्लॉट्स कटे होते हैं, ठीक है, एक दूसरे से इंसुलेटेड होते हैं, वो दोस्तों होते हैं माइका स्ट्रिप से। ठीक है, जो माइका अभ्रक होता है, अभ्रक इंसुलेशन होता है, उसको हम लोग यहाँ पे माइका यूज करते हैं उन लोगों उसको इंसुलेस इंसुलेशन करने के लिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, the staircase wiring the minimum number of two way switches used in a circuit is are. तो जो स्टेयर केस वायरिंग मतलब सीढ़ी, जो सीढ़ी नुमा वायरिंग होती है उसमें हम लोग जो टू वे स्विच यूज करते हैं तो वो कितने हो सकते हैं नंबर ऑफ स्विच, तो वो होते हैं दोस्तों लगभग मिनिमम दो। ठीक है, कैसे कि हम लोग सीढ़ी में जब यूज़ करते हैं तो एक यहाँ पर हम लोग टू वे स्विच यूज़ करते हैं एंड एक यहाँ पर। ठीक है, कि मतलब ताकि अगर यहाँ पर हम लोगों का बल्ब लगा हुआ है तो यहाँ से ऑपरेट करेंगे तो ये ओपन हो जाएगा जाने के लिए, एंड हम जब ऊपर पहुँच जाएंगे तो बंद करने के लिए हम लोग यहाँ पे भी एक स्विच लगाते हैं तो उससे हम लोग ये बंद हो जाएगा। ठीक है, तो टू मिनिमम जो नंबर ऑफ स्विच होंगे वो मिनिमम टू होंगे। अगला क्वेश्चन कि फ्यूज तार में प्रतिरोधकता और जो मेल्टिंग पॉइंट मेल्टिंग पॉइंट होता है वो कैसा होना चाहिए। जो फ्यूजिंग तार होता है, जो फ्यूज तार होता है, तो उसका जो रेजिस्टेंस होता है वो निम्न होता है, मतलब लो होता है, एंड जो उसका गलनांक होता है वो लो गलनांक भी होता है। जो फ्यूजिंग तार होता है तो उसका क्या कैरेक्टरिस्टिक होती है, उसका रेजिस्टेंस लो होना चाहिए एंड जो मेल्टिंग पॉइंट है वो भी लो होना चाहिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन, बी एच वक्र में जो बी है वो किसका प्रतिनिधित्व करता है? तो बी एच वक्र में जो बी होती है दोस्तों वो चुंबकीय क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करती है। ठीक है, जो एच होता है इस तरह से, तो बी हमारी वाई एक्सिस पे इंक्रीज होती है एंड एच हम लोगों का एक्स एक्सिस पे इंक्रीज होता है। तो इस तरह से जो आकृति बनती है वो बी एच कर्व होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि तार के मानक गेज की सीमा मतलब स्टैंडर्ड वायर गेज की जो सीमा होती है वो होती है लगभग जीरो से छत्तीस एच डब्ल्यू जी तक, ठीक है, स्टैंडर्ड वायर गेज तक। अगला question, generally what type of winding is used in a single phase motor. तो जो सिंगल फेज मोटर होती है उनमें जनरली किस प्रकार की वाइंडिंग यूज होती है, तो वो होती है दोस्तों कंसेंट्रिक टाइप वाइंडिंग, ठीक है। अगला क्वेश्चन, तांबे कॉपर की परमाणु संख्या क्या होती है, तो जो कॉपर की परमाणु संख्या होती है वो क्या होती है, सी यू होती है उनतीस, ठीक है, ट्वेंटी नाइन। अगला क्वेश्चन, एक फुल लोड वाले ट्रांसफार्मर में तांबे का जो छः है वो एक हज़ार वाट है, तो हाफ लोड पर उसकी छः की गणना करें। तो फुल लोड पर उसका दोस्तों जो छः है वो है एक हज़ार वाट, तो हाफ लोड पर क्या होगा, तो ये होता है दोस्तों जब फुल लोड पे है एक हज़ार वाट इंटू हाफ लोड पे कितना होगा, तो जितने लोड पे पूछा जाता है उसका स्क्वायर, ठीक है, ये हो जाता है दोस्तों हाफ लोड पर लॉसेस। तो क्या हो जाएंगे, एक हज़ार इंटू हाफ लोड पर मतलब वन बाई फोर, तो ये हो जाएगा दोस्तों कितना, एक हज़ार है, ये हो जाएगा दो सौ पचास वाट, ठीक है। अगला क्वेश्चन, केबल के जोड़ों के लिए लक्स किस सामग्री के बने होते हैं, तो जो केबल के लक्स, केबल के जो लक्स जोड़े जाते हैं तो वो दोस्तों एल्यूमिनियम एंड कॉपर के होते हैं, ठीक है। एल्यूमिनियम केबल, जो एल्यूमिनियम कंडक्टर होता है उसमें एल्यूमिनियम का लग लगाते हैं, एंड जो कॉपर की केबल्स होती है उसमें हम लोग कॉपर का लग यूज करते हैं। अगला क्वेश्चन, जलावर्त विद्युत धारा मतलब एडी करंट की विशेषताओं का प्रयोग किसमें किया जाता है, तो जो एडी करंट हम लोग किसमें यूज करते हैं, तो वो होता है दोस्तों एमसी मीटर में डैम्पिंग वाइंडिंग के लिए, मतलब मूविंग कॉइल टाइप जो इंस्ट्रूमेंट होता है, permanent magnet moving coil type instrument, उसमें जो डैम्पिंग यूज करते हैं दोस्तों, डैम्पिंग टॉर्क, उसके लिए हम लोग ईडी करंट का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। अगला question, what is working principle of an alternator. तो जो अल्टरनेटर का वर्किंग प्रिंसिपल होता है वो किस पर चलता है, अल्टरनेटर वो चलता है दोस्तों Faraday's law of electromagnetic induction पर, ठीक है। अगला क्वेश्चन, सीरीज मोटर में जो लोड करंट होती है वो किसके बराबर होती है, तो सीरीज मोटर हम लोग दोस्तों जब बनाएंगे तो इस तरह से जो सीरीज मोटर बनती है, ठीक है, पॉजिटिव एंड नेगेटिव, जब करंट दी जाती है तो जो I L होती है, ठीक है, यहाँ से I L जो आती है ये I S C and ये आर्मेचर में जाएगी आई ए, तो जो सीरीज करंट होती है I S C वो आर्मेचर करंट के बराबर इक्वल टू I L, ठीक है, सभी एक दूसरे के बराबर होती है, सीरीज में जुड़ी होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, इकोनोमाइजर का प्रयोग दक्षता बढ़ाने के लिए किया जाता है, तो जो इकोनोमाइजर होता है उसका उपयोग किसमें किया जाता है, तो ये होता है दोस्तों बॉयलर में। बॉयलर में जो इकोनोमाइजर होता है उसका उपयोग किया जाता है उसकी दक्षता बढ़ाने के लिए, ठीक है, ये फीड वाटर को गर्म करता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, आरसीसी पोल का प्रयोग लाइन में किया जाता है, तो आरसीसी पोल मतलब जो कंक्रीट पोल होते हैं उनका यूज दोस्तों किया जाता है ग्यारह केवी तक की लाइन के लिए, एंड इनके बीच में जो स्पान होता है दोस्तों वो होता है दोस्तों साठ से अस्सी मीटर के समथिंग या अस्सी से सौ मीटर के समथिंग, ठीक है, साठ से अस्सी सेंटीमीटर दिया होगा या अस्सी से सौ मीटर, ठीक।
अगला क्वेश्चन, सजावटी प्रकाश व्यवस्था में सीरीज में कई लाइट किसके द्वारा नियंत्रित की जाती हैं? तो जो सीरीज में लाइटें होती हैं वो ड्रम स्विच के द्वारा नियंत्रित की जाती हैं। अगला क्वेश्चन, सीसा एसिड जो लेड एसिड बैटरी होती है निम्न में से किस प्रकार के इलेक्ट्रोलाइट का प्रयोग किया जाता है? तो जो सीसा बैटरी होती है, लेड एसिड बैटरी होती है, उनमें दोस्तों सांद्र सल्फ्यूरिक एसिड का इस्तेमाल किया जाता है। किसका दोस्तों? H two S O four का। ठीक है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किस मोटर का प्रयोग सीलिंग फैन में किया जाता है? जो छत के पंखे होते हैं उसमें किस प्रकार की मोटर का यूज होता है? तो होता है दोस्तों परमानेंट कैपेसिटर टाइप। ठीक है, जो हम लोगों ने छत में मोटर लगी होती है पंखे में, उसमें देखा होगा कैपेसिटर परमानेंट जुड़ा होता है। ठीक है, तो वो होती है दोस्तों परमानेंट कैपेसिटर टाइप मोटर। अगला क्वेश्चन, एक थ्री फेज फोर पोल पचास हर्ट्ज वाली जो सिंक्रोनस मोटर है उसकी सिंक्रोनस स्पीड क्या होगी? तो क्या होता है दोस्तों, एन एस बराबर होता है एक सौ बीस, फ्रिक्वेंसी दी है दोस्तों पचास हर्ट्ज एंड पोल दिए कितने फोर, तो ये आ जाएगा दोस्तों कितना, एन एस बराबर हो जाएगा पंद्रह सौ आर पी एम। ठीक है, कितना हो जाएगा पंद्रह सौ आर पी एम। अगला क्वेश्चन, डीसी जनरेटर के सिद्धांत पर काम करता है। तो जो डीसी जनरेटर है वो किस पर सिद्धांत पर काम करता है? वो करता है दोस्तों फैराडे के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के नियम के अनुसार। अगला क्वेश्चन, एमएमएफ स्टैंड फॉर, तो एमएमएफ का जो फुल फॉर्म होता है वो क्या होता है दोस्तों? मैग्नेटोमोटिव फोर्स। अगला क्वेश्चन, एक ब्रिटिश हॉर्स पावर के बराबर होता है, जो एक ब्रिटिश हॉर्स पावर होता है दोस्तों वो होता है दोस्तों कितने, सात सौ छियालीस वाट के। ठीक है, एंड जो मैट्रिक हाउस पावर होता है वो होता है दोस्तों सात सौ पैंतीस दशमलव पाँच वाट के। अगला क्वेश्चन, करंट ट्रांसफार्मर एक है, तो करंट ट्रांसफार्मर क्या होता है? तो जो करंट ट्रांसफार्मर होते हैं वो एक प्रकार के दोस्तों स्टेप अप ट्रांसफार्मर होता है। ठीक है, जो सीटी होता है वो एक प्रकार का स्टेप अप ट्रांसफार्मर होता है। तो क्या होता है जो करंट ट्रांसफार्मर दोस्तों, वो हाई करंट को हम लोग लो करंट में मेजर कर लेते हैं, लो करंट की रेंज में मेजर करते हैं हाई करंट को। तो जहाँ पे I two is less than हो जाती है आई वन से, तो इस प्रकार के जो ट्रांसफार्मर होते हैं उसमें क्या होता है दोस्तों, जो वी टू होता है is greater than V one से, तो ये होते हैं दोस्तों step up transformer type. And जो पोटेंशियल ट्रांसफार्मर होता है पी टी, वो एक प्रकार का दोस्तों जनरली स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर होता है, उसमें जो हाई वोल्टेज होता है उसको हम लोग लो वोल्टेज की रेंज में मापते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन, फ्लेमिंग के दाएँ हाथ का नियम क्या दर्शाता है? तो जो फ्लेमिंग्स का राइट हैंड रूल है वो प्रेरित ईएमएफ की दिशा, इंड्यूस्ड ईएमएफ की दिशा को बताता है। ठीक है, एंड जो दाएँ हाथ का राइट हैंड रूल होता है उसको हम लोग जनरेटर में प्रेरित ईएमएफ की दिशा ज्ञात करने के लिए यूज करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि जब लोहे का क्षय और तांबे का क्षय बराबर होता है तो जो ट्रांसफार्मर की इफिशियंसी होती है वो क्या होगी? जो ट्रांसफार्मर इफिशियंसी होती है, जो iron loss equal to copper loss होता है, तो जो ट्रांसफार्मर की इफिशियंसी होती है वो होती है दोस्तों मैक्सिमम, मतलब फुल।
अगला क्वेश्चन, एमसीबी का पूर्ण रूप क्या है? तो एमसीबी का पूर्ण रूप होता है दोस्तों मिनिएचर सर्किट ब्रेकर, ठीक है। अगला question, which of the following is use to provided mechanical protection to cables. तो केबल को मैकेनिकल प्रोटेक्शन प्राप्त करने के लिए दोस्तों क्या क्या लगा होता है उसमें? वो होता है दोस्तों आर्मर्ड वायर, ठीक है। किस तरह से? सी I am किम बास, इस तरह से हम लोग इसको यूज कर सकते हैं। तो सी का मतलब होता है दोस्तों कोर, एंड आई का मतलब होता है इंसुलेशन, एम का मतलब होता है दोस्तों मेटेलिक सीट्स जो हम लोगों को मॉइस्चर से बचाती है, एंड बेडिंग, ठीक है, एंड ये आर्मरिंग। तो आर्मरिंग में जो, जो मैकेनिकल होता है, मैकेनिकल प्रोटेक्शन देती है आर्मरिंग, तो जो बेडिंग होती है उससे थोड़ा बहुत जो आर्मरिंग से जो खतरा होता है उससे बचाने के लिए बेडिंग लगी होती है। एंड सबसे ऊपर होता है सर्वे, सर्वेइंग मतलब कवचन, ठीक है, जो हमें वातावरण से बचाती है हमारी केबल को, ठीक। अगला क्वेश्चन कि पौनी मोटर का प्रयोग के लिए स्टार्टिंग विधि है, मतलब पौनी मतलब जो स्मॉल मोटर्स होती हैं, स्मॉल इंडक्शन मोटर होती हैं, उनका उपयोग दोस्तों हम लोग सिंक्रोनस मोटर होती है उसको स्टार्टिंग के लिए किया जाता है। और जो डैम्पर वाइंड, सॉरी हाँ जो डैम्पर, ठीक है, तो डैम्पर वाइंडिंग का भी यूज करते हैं हम लोग इससे जो सिंक्रोनस मोटर है उसको स्टार्टिंग के लिए, ठीक है। अगला question, the total resistance in an AC circuit is called. तो जो टोटल रेजिस्टेंस होता है एसी सर्किट में वो होता क्या होता है दोस्तों? जेड, इंपीडेंस, उसे बोलते हैं इंपीडेंस, ठीक है। तो जेड बराबर क्या होता है? Under root R square plus XL and XC का स्क्वायर, ठीक है, एक्सएल डिफरेंस एक्ससी का स्क्वायर। अगला क्वेश्चन, डीसी मोटर की दिशा को कैसे बदला जा सकता है? तो जो डीसी मोटर होती है उसमें दोस्तों उसकी आर्मेचर कनेक्शन या फील्ड कनेक्शन, इनमें से दो में से किसी एक को बदल देंगे तो जो उसका दिशा है वो बदल जाएगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन, ट्रांसफार्मर टेपिंग स्विच किस वाइंडिंग से जुड़ा होता है? तो जो ट्रांसफार्मर में टेपिंग होती है वो जनरली सेकेंडरी वाइंडिंग में करते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन, गीजर का थर्मोस्टेट प्रेशर क्या होता है? मतलब गीजर का जो थर्मोस्टेट प्रसार होता है वो कितना होता है प्रेशर? वो होता है दोस्तों बत्तीस डिग्री सेंटीग्रेड से अट्ठासी डिग्री सेंटीग्रेड तक। अगला क्वेश्चन, सिंगल फेज वाली कैपेसिटर स्टार्ट मोटर का जो सेंट्रीफ्यूगल स्विच होता है वो किसके साथ जुड़ा होता है? तो जो सेंट्रीफ्यूगल स्विच होता है वो दोस्तों स्टार्टिंग वाइंडिंग के सीरीज में जुड़ा होता है, ठीक है, स्टार्टिंग वाइंडिंग या एक्सिलरी वाइंडिंग के, ठीक है। जो सिंगल फेज मोटर होती हैं ये होती है दोस्तों मेन वाइंडिंग या रनिंग वाइंडिंग, ठीक है, एंड ये होती है स्टार्टिंग वाइंडिंग। इसी के साथ में दोस्तों जो सेंट्रीफ्यूगल स्विच होता है वो जुड़ा होता है, ठीक है। एंड जो starting winding and auxiliary winding है ये दोनों, सॉरी स्टार्टिंग वाइंडिंग और मेन वाइंडिंग जो है ये दोनों 90 डिग्री पर कनेक्ट होती हैं। अगला क्वेश्चन, आप कोरोना प्रभाव कैसे कम कर सकते हैं? तो जो कोरोना इफेक्ट होता है उसको दोस्तों हम लोग कंडक्टर या ए सी एस आर कंडक्टर के प्रयोग के बीच उचित अंतराल को दूर करके कर सकते हैं।
अगला क्वेश्चन, थ्री फेज वाली आपूर्ति सप्लाई में किस प्रकार के भू रिसाव सर्किट ब्रेकर का प्रयोग किया जाता है? तो ये होता है दोस्तों चौहरे पोल टाइप, मतलब फोर, फोर पोल टाइप जो अर्थिंग सर्किट ब्रेकर होते हैं उनका यूज करते हैं, ठीक है। अगला question, which of the following motor needs low maintenance cost? कौन सी मोटर होती है जिनमें मेंटेनेंस कॉस्ट लो होता है? तो ये होती है दोस्तों इंडक्शन टाइप जो मोटर होती है इनमें मेंटेनेंस कॉस्ट लो होती है। अगला क्वेश्चन, ट्राई स्क्वायर का प्रयोग कोण की सटीकता के मापने के लिए किया जाता है। तो जो ट्राई स्क्वायर होता है उसका दोस्तों 90 डिग्री कोण की सटीकता मापने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। ट्राई ट्राई जो स्क्वायर होता है वो इस तरह का होता है, ठीक। अगला क्वेश्चन, फराडे के इलेक्ट्रोलिसिस के पहले नियम के अनुसार जो एम है वो किसके बराबर होता है? तो जो एम होता है दोस्तों वो होता है एम इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है क्यू के, ठीक है, क्वांटिटी ऑफ इलेक्ट्रोलिसिस के। तो एम जो होगा चार्ज ऑफ इलेक्ट्रिसिटी के, तो एम इज इक्वल टू यहाँ पे जब क्यू हट प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट होता है तो जेड हो जाता है जेड क्यू, एंड क्यू बराबर क्या होता है दोस्तों I T, तो जेड बराबर सॉरी एम बराबर जेड आई टी, ठीक है, ये रिलेशन निकलता है, क्या है जेड जेड आई टी के बराबर होता है एम। अगला क्वेश्चन, दो अल्टरनेटर के सिंक्रोनि सिंक्रोनिज्म के लिए मुख्य शर्तें क्या हैं? तो जो दो अल्टरनेटर हैं अगर हम उसको पैरेलल में करेंगे तो उसके लिए मुख्य शर्तें होंगी उनकी जो वोल्टेज है एंड फ्रिक्वेंसी है एंड जो फेज सीक्वेंस है वो समान होने आवश्यक हैं। अगला question, what is use to provide starting torque and prevent hunting effect in synchronous motor? तो सिंक्रोनस मोटर में starting torque and hunting effect को समाप्त करने के लिए हम लोग सिंक्रोनस मोटर में कौन सी वाइंडिंग यूज करते हैं? तो वो होती है दोस्तों डैम्पिंग वाइंडिंग, ठीक है। अगला क्वेश्चन, डेल्टा कनेक्शन में जो लाइन वोल्टेज होता है वो किसके बराबर होता है? तो डेल्टा कनेक्शन में जो लाइन वोल्टेज होता है वो फेज वोल्टेज के बराबर होता है, ठीक है। वी एल बराबर होता है वी फेज एंड जो करंट होती है I L बराबर वो होती है रूट थ्री आई फेज के, ठीक है। एंड स्टार कनेक्शन में क्या होता है? स्टार कनेक्शन में जो करंट होती है I L line well वो होती है आई फेज के एंड जो वी एल होता है वो होता है रूट थ्री वी फेज के, ठीक है। अगला question, for three phase power and lightning load the cable must be कितने कोर की होनी चाहिए? तो ये three half core, three and half core, ठीक है, साढ़े तीन कोर की, थ्री एंड हाफ कोर की होनी चाहिए four of three phase power and lightning load. मतलब क्या है कि जो तीन कोर होंगी वो सेम साइज की एंड एक जो कोर होगी फोर्थ वो उनसे कम आधे साइज की होगी। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, जब एक लेड एसिड बैटरी को उच्च करंट के से आवेशित और निरावेशित किया जाता है तो क्या घटित होता है? तो अगर उसको हम लोग हाई करंट से चार्ज या डिस्चार्ज करेंगे तो उसमें बकलिंग मतलब बॉइलिंग स्टार्ट हो जाती है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन, एक 1200 मीटर तार में 60 ओम का प्रतिरोध है तो 240 मीटर तार के प्रतिरोध की गणना करें। तो चूँकि हम लोग जानते हैं आर बराबर क्या होता है कि रो एल बाई ए, जो आर होता है इन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है लंबाई के, ठीक है। 1200 मीटर का है कितना, हम लोग निकालेंगे कितना है दोस्तों, यहाँ से R one upon R two equal to कर देंगे L one upon L two. तो आर वन है दोस्तों सिक्सटी अपॉन are to निकालना है, ठीक है, एंड एल वन कितना है दोस्तों बारह सौ एंड एल टू हो गया कितना दो सौ चालीस, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा, जब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे कितना, sixty upon R two equal to ये हो जाएगा बारह सौ अपॉन दो सौ चालीस, ठीक है। तो ये कट जाएगा कितनी बार, बीस बार, एंड ये कट जाएगा बारह बार, तो जो are to आएगा वो आ जाएगा बारह ओम, ठीक है। अगला question, as per B I S and D C supply the colour code for positive, negative and neutral wire are respectively. Bureau of Indian Standard के अनुसार डी सी सप्लाई में जो कलर कोड होते हैं, पॉजिटिव का होता है दोस्तों रेड, ठीक है, एंड नेगेटिव का होता है दोस्तों ब्लू, ठीक है, एंड जो न्यूट्रल पॉइंट होता है डीसी में वो होता है दोस्तों ब्लैक, ठीक है, तो रेड ब्लू एंड ब्लैक। अगला question, which type of transformer use for voltage stabiliser. Voltage stabiliser के लिए दोस्तों कौन सा ट्रांसफार्मर होता है, वो होता है दोस्तों ऑटो ट्रांसफार्मर टाइप, ठीक है। अगला क्वेश्चन, एक सौ बटे पाँच एम्पियर अनुपात का जो सी टी सी टी है करंट ट्रांसफार्मर फाइव एम्पियर के एम्पियर मीटर से जुड़ा है, यदि रीडिंग थ्री एम्पियर हो तो वास्तविक करंट की गणना करें, ठीक है। तो क्या कह रहा है, तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे जो पाठ्यांक रीडिंग है वो तीन एम्पियर है, ठीक है, तो उसकी जो वास्तविक करंट की गणना होगी कितनी होगी, क्योंकि सौ बटे पाँच रेशियो का जो सी टी है एंड उसकी जो वास्तविक करंट रेटिंग है वो है तीन एम्पियर, तो ये कितना आ जाएगा दोस्तों, ये आ जाएगा लगभग साठ एम्पियर। जो इसकी वास्तविक रीडिंग होगी वो होगी दोस्तों सिक्सटी एम्पियर, अगर वो तीन एम्पियर रीडिंग है उसकी तो। अगला question, the unit of magnetic flux, तो मैग्नेटिक फ्लक्स की जो यूनिट होती है वो होती है दोस्तों वेबर, ठीक है। अगला question, in range of 300 volt scale volt meter reading of reading is चार चालीस volt but the meter selected selector switch is on 30 volt range, calculate the voltage reading, ठीक है। ठीक है, तो क्या कह रहा है कि जो उसकी रेंज है वोल्ट मीटर की वो है दोस्तों 300 वोल्ट एंड जो वोल्ट मीटर की रीडिंग है वो 40 वोल्ट है, ठीक है। तो अब उसकी सिलेक्टर स्विच है, उसकी जो रेंज है 30 वोल्ट है, तो वोल्टेज कितना रीडिंग करेगा वो, कितना रेंज करे, चूँकि देखेंगे हम लोग क्या कह रहा है कि 300 वोल्ट है तो वो रीडिंग है उसकी 40 वोल्ट, ठीक है। अगर रेंज उसकी जो हो जाएगी सिलेक्टर की वो हो जाएगी 30 वोल्ट, तो क्या हो जाएगा, तो उसकी जो कैलकुलेट रेटिंग जो कैलकुलेट कैलकुलेट होगा वोल्टेज रीडिंग वो कितनी होगी, तीस इंटू चालीस बटे तीन सौ, तो ये कितना आ जाएगा दोस्तों, ये आ जाएगा हम लोगों का फोर वोल्ट, ठीक है। जो अगर उसकी रेंज तीस वोल्ट होगी तो कितना वोल्टेज रीडिंग करेगा वो, वो करेगा फोर वोल्ट, ठीक है।
अगला क्वेश्चन एंड इस पार्ट का लास्ट क्वेश्चन दोस्तों, एंड इस पेपर सॉल्यूशन का भी लास्ट क्वेश्चन क्या है कि मापन यंत्रों में मतलब मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट में जो बाल कमानी होती है, ठीक है, वो किस सामग्री के प्रयोग से बनी बनाई जाती है? तो जो बाल कमानी होती है वो होती है दोस्तों फॉस्फर ब्रॉन्ज से बनी होती है, ठीक है। जो हेयर जो एयर हेयर स्प्रिंग होती है वो फॉस्फर ब्रॉन्ज की बनी होती है, ठीक है। ठीक दोस्तों, तो ये था हम लोगों का UPPCL पावर कॉर्पोरेशन चौबीस एक दो हज़ार उन्नीस की सेकंड मीटिंग में हुआ पेपर टेक्निकल ग्रेड सेकंड का, ठीक है, paper solution part one and part two and part three हम लोग तीनों का कंप्लीट कर चुके हैं। तो जिसे भी अगर ये वीडियो हमारा पसंद आता है तो वो हमारे चैनल PKR TECH CLASSES को सब्सक्राइब करें, लाइक एंड शेयर करें, ठीक है दोस्तों। बहुत सारे पेपर सॉल्यूशन दे चुके हैं हम लोग टेक्निकल के, ठीक है, टी जी टू के भी हैं, जे ई के भी हैं, ठीक है दोस्तों। तो आप लोग अगर देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर जाके देख सकते हैं, और चैनल को अगर सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।